Dear student, we have to discuss about the early childhood education for sustainable development in Turkey. देखिए, हमने बात हमारी वही है एस डी जीज़ की। इस वक्त जो हम बात करना चाह रहे हैं वो टर्की के कॉन्टेक्स्ट में बात करेंगे। हमने बहुत सी दफ़ा ये बात आपसे पहले भी की है कि प्रोसेस में डिफरेंस आपको नज़र आएगा थोड़ा सा, कि मुख्तलिफ़ ममालिक ने मुख्तलिफ़ प्लान बनाए, मुख्तलिफ़ पॉलिसियाँ बनाई, लेकिन आउटपुट की जब हम बात करते हैं तो आउटपुट तो सेम है। यानी आप यूँ समझ लें कि मैं अगर उसको थोड़ा सा रिवाइज करके आपसे बात करना चाहूँ, कीनिया, यूके, यूएसए, स्वीडन, ये तमाम ममालिक जिनकी हमने बात कर चुके हैं और अब हम टर्की की बात करने जा रहे हैं, तो बुनियादी तौर पर सेम आउटपुट अचीव करने के लिए उनके जो प्रोसेस थे उनमें माइनर सा डिफरेंस है, और वो डिफरेंस भी इस लिहाज से एग्जिस्ट करता है, या दूसरे लफ्ज़ों में कह दें कि वो डिफरेंस भी इस अंदाज में है कि किसी ने फॉर्मल किया, किसी ने इनफॉर्मल किया, किसी ने डे केयर सेंटर को कन्वर्ट किया, किसी ने पब्लिक इन्वॉल्व हुई, किसी में प्राइवेट इन्वॉल्व हुआ, मुख्तलिफ कॉन्टेक्स्ट है। तुर्की का जो कॉन्टेक्स्ट है उसके अंदर जो इम्पोर्टेंट फैक्टर था वो था ड्यूरेशन ऑफ द कोर्स, और उसके साथ साथ वो कंपिटेंसीज जो टीचर्स के अंदर एक्सपेक्ट की जा रही हैं, जो गेन करेगा वो गेन करने के बाद वो बच्चों में इनकलकेट करेगा। इसके लिए हायर एजुकेशन काउंसिल जो है, एच ई सी का नाम से जाना जाता है, उसका एक रोल है, और वो रोल क्या है? Early childhood education के जो टीचर्स हैं, उनके जो तमाम कैंडिडेट्स हैं, उनके लिए ये ज़रूरी है कि वो फोर ईयर एजुकेशन प्रोग्राम को कंप्लीट करें।
जैसे हमारे पास बी एस फोर ईयर्स है, B Ed honours four years program है, वो B S four years program with the content of E C E. देखें, जब हम फोर इयर्स प्रोग्राम की बात करते हैं तो फोर इयर्स प्रोग्राम में प्राइमरी एजुकेशन भी है, सेकेंडरी एजुकेशन भी है, उसमें टेक्नोलॉजी एजुकेशन भी है, बहुत से प्रोग्राम आते हैं। लेकिन यहाँ पे जो फोकस था वो उनका फोकस था ईसीई के कंटेंट का। लिहाजा उसके अंदर उन्होंने क्या किया कि कंटेंट जो है वो तो 49% रखा उन्होंने, और वो जो कंटेंट था वो एजुकेशन से रिलेटेड था, जनरल कंटेंट था जो कि डिग्री रिक्वायरमेंट के लिए होता। जो एजुकेशन के कोर्सेज थे वो 28% हो गए। एजुकेशन के कोर्सेज की जब हम बात करते हैं तो आपको पता है कि उसमें करिकुलम है, उसमें टीच मेथड ऑफ टीचिंग है, उसके अंदर असेसमेंट है, आईसीटी है, ये कोर्सेज आते हैं। और 23% जो है वो टीचिंग प्रोफेशन कोर्सेज को रखा गया, और इन टीचिंग प्रोफेशन कोर्सेज के अंदर जो फोकस किया गया वो अर्ली चाइल्डहुड एजुकेशन का था। इसका मतलब है कि उनका जो प्लान, टर्की का प्लान शुरू होता है वो टीचर से शुरू होता है। यानी उन्होंने सबसे पहले जो फोकस किया वो जो टीचर जिसने वहाँ जाके पढ़ाना है, उन्होंने पहले उसको प्रोफेशनली कॉम्पिटेंट बनाने की कोशिश की। यानी टर्की के अंदर जो रोल शुरू हुआ वो एचईसी से शुरू हुआ, हायर एजुकेशन काउंसिल से उनका बात शुरू होती है। और एचईसी के अंदर जो रोल आता है वो यूनिवर्सिटीज़, एचईसी हमेशा उसके अंदर यूनिवर्सिटीज़ आती हैं, और उन यूनिवर्सिटीज़ के जो प्रोग्राम्स आते हैं उनके अंदर जो एजुकेशन का प्रोग्राम था उनको उन्होंने सामने रखा, जिसके अंदर आपको पता है कि उसके अंदर फ़िलासफ़ी ऑफ एजुकेशन पढ़ाया जाता है, साइकोलॉजी ऑफ एजुकेशन पढ़ाया जाता है, और बहुत से कोर्स पढ़ाए जाते हैं। लेकिन इन तमाम कोर्सेज को context of early childhood education, यानी तीन साल से पाँच साल का जो बच्चा था उसके कंटेस्ट में कि उसकी साइकोलॉजी क्या है, उसकी फ़िलासफ़ी क्या होनी चाहिए, उसके अंदर हमें किस तरीके से उसको डील करना चाहिए, उसका मेथड ऑफ टीचिंग क्या होना चाहिए, उसकी टीचिंग स्ट्रेटजीज क्या होनी चाहिए, तो यहाँ से उन्होंने उसकी इब्तदा की। यानी अगर हम इसको मुख्तसर तौर पर बयान करें तो टर्की ने अपना ईसी का जो प्रोग्राम है उसकी जो इब्तदा है वो यूनिवर्सिटी के जो टीचर्स ट्रेनिंग है वहाँ से उन्होंने की।